Hello everyone, partnership fundamental में मेरा अगला टॉपिक्स है Interest on Capitals. ठीक है, एक इलस्ट्रेशंस मैंने दिया है आपको, एक क्वेश्चंस के ज़रिए मैं आपको समझाऊंगा कि इंटरेस्ट ऑन कैलकुलेशन कैसे फाइंड आउट होता है। ठीक है, और आपके सामने मैंने राइट किया है A B started a business. ठीक है, बिजनेस PartneshipFirm है। The first April 2018 they contributed, okay, they contributed 5 lakh rupees and, uh, आपका 8 लाख रुपीस है रिस्पेक्टिवली। एंड फिर आगे देता है क्वेश्चन में first November B contributed additional capital 2 lakh rupees, the find out the interest on capital and pass the journal entry. The interest rate is to given ten percent. Okay, तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कैसे इंटरेस्ट निकालते हैं। तो मैथमेटिकल तरीका है इंटरेस्ट निकालने का। तो Accountancy में हम लोग जानते हैं कि जो भी जनरली हम लोग करते हैं, जो भी कैलकुलेशन करते हैं वो जनरली वन ईयर का होता है। अगर स्टार्टिंग से वो कंट्रीब्यूशन है तो, और नहीं तो जिस डेट से है वो एंडिंग डेट तक जाएंगे, फाइनेंशियल ईयर के एंडिंग डेट तक जाएंगे, उस डेट तक जितने मंथ का होगा उतने मंथ का कंसीडर करेंगे। जनरली ट्वेल्व मंथ का हम लोग कंसीडर करते हैं। ठीक है, वो ट्वेल्व मंथ का कब होता है? जब एक अप्रैल से स्टार्ट होगा और एंडिंग कब होगी? थर्टी फर्स्ट मार्च को। तो जनरली क्या हो जाएगा, एक साल। लेकिन अगर कंट्रीब्यूशन क्या है, बीच में है, मिडिल में है, जैसे अक्टूबर में कंट्रीब्यूशन है, तब हम लोग थर्टी फर्स्ट मार्च तक जाएंगे तो सिक्स मंथ ही आएंगे, तो सिक्स मंथ्स का इंटरेस्ट पे होगा। ठीक है, अदरवाइज़ ट्वेल्व मंथ का कंसिडर होता है। तो डेट से ही पता है, जैसे बिजनेस स्टार्टेड हुआ कब हुआ, फर्स्ट अप्रैल 2018, और उस डेट पे दोनों ने कंट्रीब्यूशन कितना किया, ए और बी ने। मैंने कहा था पहले मेरे क्वेश्चन का शॉर्ट स्क्रीन ले लें ताकि आपको क्वेश्चन समझने में आसानी हो। ठीक है, क्लियर है? तो इस तरीके से मैंने आपको बताया था कि आपको करना क्या है। ठीक है, तो फर्स्ट अप्रैल 2018 को दोनों का कंट्रीब्यूशन कितना है, five lakh rupees, eight lakh rupees है। एंड फर्स्ट नवंबर को बी का कंट्रीब्यूशन कितना है एडिशनल कैपिटल के लिए, यानी बी ने क्या है आगे चल के बिजनेस ग्रोथ किया, बी के पास एक्स्ट्रा पैसा था, बी ने एक नवंबर को और पैसे लगा दिए दो लाख रुपए एडिशनल। तो जाहिर सी बात है जो एडिशनल लगाएगा उसे एडिशनल कैपिटल मिलेगा। ठीक है, तो आइए कैलकुलेशन देख लेते हैं कि कैसे कैलकुलेशन करना होता है।
सबसे पहले देखिए आपके सामने मैंने लिखा है first April first April two thousand eighteen, ठीक है, फाइव लाख रुपीज़ का कंट्रीब्यूशन किया ए ने। कैलकुलेशन डेट क्या होगा, thirty first March two thousand nineteen, यानी यहाँ से अगर एक अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च तक आप आओगे तो कितने मंथ होते हैं, ट्वेल्व मंथ होते हैं। तो हम लोग कैसे कंसीडर करेंगे, तो five lakh rupees into ten percent rate of interest दिया है, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, हंड्रेड इंटू क्या हो जाएगा, ट्वेल्व बाई ट्वेल्व। देखिए ये ट्वेल्व बाई ट्वेल्व लिखना कंपलसरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि ट्वेल्व डिवाइडेड बाई ट्वेल्व करेंगे तो कोई मतलब ही नहीं है, वन आएगा, ठीक है। तो इसलिए ट्वेल्व मंथ का जब भी कंसीडर करेंगे तो इसको लिखना कंपलसरी नहीं है आपका, ओके, ठीक है। तो अब इसको कट करने में कितना आया इंटरेस्ट ए का, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़, कितना आ गया, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। उसी तरह बी का देखोगे आप तो बी का अगर करोगे आप तो फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड एटीन को उसका कंट्रीब्यूशन एट लाख रुपीज़ था, eight lakh rupees and rate of interest कितना है, टेन परसेंट है, ट्वेल्व ट्वेल्व मंथ का कंसीडर होगा। ये लिखना कंपलसरी नहीं होता है, हमने बस दिखा दिया आपको कि कैसे करना है। इसका हो गया इतना हो गया एटी थाउजेंड। लेकिन बी ने क्या किया था, दो लाख रुपए एक्स्ट्रा दिए थे, कब दिए थे, एक नवंबर को उसने दिए थे, दिए थे ना, एक नवंबर को उसने दिए थे, ठीक है। तो फर्स्ट नवंबर को एडिशनल कैपिटल दिया तो, तो एक नवंबर से आप थर्टी फर्स्ट मार्च तक आओगे, एक नवंबर से थर्टी फर्स्ट मार्च तक आओगे तो कितने मंथ होते हैं, काउंट कर लो, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, फाइव मंथ हुए। तो दो लाख रुपए का आप टेन परसेंट और फाइव बाई ट्वेल्व, दो लाख रुपए का ten percent five by twelve करके कंसीडर करोगे तो कितना आ जाएगा, आठ हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपये, eight thousand three hundred thirty three rupees. तो बी का टोटल इंटरेस्ट कितना होगा, एक तो ये इंटरेस्ट हो गया आपका बी का, और दूसरा इंटरेस्ट ये हो गया, तो टोटल बी का इंटरेस्ट कितना हो गया आपका, इतना हो गया, ठीक है, eighty eight thousand three hundred thirty three. Done, okay. तो आगे बढ़ते हैं, तो आगे आएंगे कि कैसे इंटरेस्ट निकलता है। तो यहाँ पे है, मैंने बताया था इंटरेस्ट निकालने का तरीका क्या होता है और इसका फंडामेंटल क्या है, तो समझ लेते हैं। जर्नल एंट्री जब भी पास करेंगे तो क्या फंडामेंटल, जैसे मैंने कहा था फर्म, ठीक है, फर्म और पार्टनर्स दो अलग-अलग पर्सन माने जाते हैं। तो जाहिर सी बात है पार्टनर ने क्या दिया, कैपिटल दिया फर्म को बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, तो जाहिर सी बात है फर्म उनको इंटरेस्ट पे करेगी, इंटरेस्ट पे करेगी। इन्होंने कैपिटल दिया इन दोनों ने, और ये फर्म इनको क्या एज ए रिवॉर्ड क्या दे रही है, इंटरेस्ट दे रही है, ठीक है। तो इंटरेस्ट फर्म के लिए एक्सपेंडिचर होगा, क्या होगा, एक्सपेंडिचर होगा या लॉस आप मान लो, ठीक है, फर्म के लिए क्या होगा, ये इंटरेस्ट अगर पे करेगी पार्टनर को, ये फर्म के लिए एक्सपेंडिचर या लॉस होगा। और लॉस या एक्सपेंडिचर हमेशा क्या होते हैं, डेबिट। क्या होते हैं, तो डेबिट। तो एंट्री का कॉन्सेप्ट हमारे सामने बैठ गया। तो एंट्री क्या होगा, interest on capital account debit. Interest क्या होगा आपका, डेबिट होगा। तो interest on capital account debit to A's capital to B's capital. A का कितना आपने इंटरेस्ट निकाला था, फिफ्टी थाउजेंड, और बी का इंटरेस्ट आपने निकाला था eighty eight thousand three hundred, three hundred, three hundred thirty three. ठीक है, क्लियर हुआ। तो interest on capital account debit to A's capitals account to B's capital account, apostrophe S लगा के आप अकाउंट लगाते हैं और जब भी पर्सनल होता है। ठीक, तो टोटल इंटरेस्ट यहाँ भर देंगे। तो यहाँ ए का इतना हुआ, बी का इतना हुआ, दोनों को ऐड करेंगे one lakh thirty eight thousand three hundred thirty. Clear. अब आते हैं इसकी ट्रांसफ़र की एंट्री। तो ट्रांसफ़र की एंट्री का बेस यही होगा। जैसे Interest on Capital यहाँ आपने क्या किया है, डेबिट किया है। Interest on Capital क्या किया है, डेबिट किया है। तो इसको ट्रांसफ़र करेंगे तो क्रेडिट कर देंगे। क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे। तो कहाँ ट्रांसफ़र करना होता है, पी एल एप्रोप्रिएशन में। तो पी एल एप्रोप्रिएशन यानी profit and loss appropriation account debit to interest on capital. यहाँ कौन सा अमाउंट भरोगे आप, तो क्या आप उठा के ट्रांसफ़र कर रहे हो, ये अमाउंट है ना। ये फर्स्ट टाइम डेबिट हुआ तो सेकंड टाइम में क्या हो जाएगा, क्रेडिट। और कहाँ ट्रांसफ़र करोगे आप, पी एल एप्रोप्रिएशन यानी profit and loss appropriation account debit होगा। कितना आप भर दोगे, one lakh thirty eight thousand three hundred thirty three. ठीक है, ठीक, ये आपका Interest on Capital जो कि मैंने आपको बताया कि कैसे फाइंड आउट करना है, किस तरीके से वैल्यूज़ निकालनी है, फिर उसके बाद एंट्री क्या करना है। ओके, हमेशा याद रखिएगा Interest on Capital दो तरीके के कैपिटल होते हैं, एक क्लोजिंग होता है, एक होता है बिगनिंग। तो हमेशा हम लोग इंटरेस्ट जो होता है वो हम लोग बिगनिंग कैपिटल पे ही फाइंड आउट करते हैं। बिगनिंग कहने का मतलब आपने फर्स्ट अप्रैल को, आपने फर्स्ट अप्रैल को कैपिटल कितना लगाया था, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल को नहीं, जब भी बिजनेस स्टार्ट होगा तब आपने कैपिटल कितना लगाया था उस वैल्यू पे ही इंटरेस्ट निकलता है। और दूसरा होता है एडिशनल वैल्यू पे निकलता है, एडिशनल जो कैपिटल कंट्रीब्यूट होता है उस पे निकलता है, बिगिनिंग पे निकलता है, एडिशनल कैपिटल, एडिशनल कैपिटल पे इंटरेस्ट निकलता है। क्लोजिंग कैपिटल पे कभी भी इंटरेस्ट नहीं निकालते हैं। क्लोजिंग का कहने का मतलब thirty first March two thousand nineteen का है, क्लोजिंग डेट है, और क्लोजिंग डेट को ही आप क्या करोगे, इंटरेस्ट तो फाइंड आउट नहीं करोगे।
आपने कितने मंथ उस रुपए का यूज़ किया एज ए बिजनेस में, बिजनेस में कितने मंथ का यूज़ किया, तो थर्टी फर्स्ट को ही कैलकुलेशन कर रहे हो, इसी डेट के कैपिटल पे आप इंटरेस्ट नहीं निकालते। तो इंटरेस्ट हमेशा या तो बिगनिंग कैपिटल पे निकलता है और या तो एडिशनल कैपिटल पे, या दोनों पे निकलेगा, क्लोजिंग कैपिटल पे नहीं निकलता है। ये कॉन्सेप्ट है, आगे क्वेश्चंस इससे रिलेटेड मैं बताऊंगा तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। फ़िलहाल इतनी बातें आपको याद रखनी है। आज मैंने आपको बताया कि कोई भी पार्टनर कैपिटल फर्म में लाता है, फिर बीच में लाता है कैपिटल, तो मंथ जितना मंथ आएगा उस मंथ के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन कर लेंगे, उसकी एंट्री क्या पास होगी, मैंने एंट्री भी बता दिया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट टॉपिक में नेक्स्ट टाइम मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Okay, thank you.